और आज के इस एपिसोड में IEX स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे। पहली बात तो ये समझिए कि टेक्निकली इस स्टॉक में कुछ भी न्यूज़ कुछ भी न्यूज़ नहीं है। ग्लोबल बाजार काफी वीक है, काफी सेल ऑफ दिखा, डोमेस्टिक मार्केट थोड़ा बहुत स्ट्रेंथ दिख रहा है, लेकिन उसके कंपैरेटिवली टाटा सॉरी IEX ने अपने मेजर रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करा। मतलब कि नेक्स्ट जो ट्रेंड आने वाला है बाजार में उसका बुल रन जो है आपको IEX के अंदर देखने को मिलेगा। स्लो एंड स्टेडी ऐसे स्टॉक को एक्युमुलेट किया जा सकता है मीडियम टू लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्टिव से। सबसे पहले इस स्टॉक में समझें कि कुछ भी न्यूज नहीं है, न्यूज कुछ भी नहीं है। इसके क्वार्टरली नंबर्स जो रहे थे वही लास्ट न्यूज है। यहां देखेंगे तो कुछ भी न्यूज नहीं दिख रहा है, last number was the news for this stock. और इस समय लास्ट वॉल्यूम देखें 3.38 करोड़, जो रिसेंट का हाईएस्ट वॉल्यूम है। जब बाजार आंधे मुंह नीचे की तरफ गिर रहा हो तब कोई स्टॉक हायर वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट कर रहा है, डेट मींस कि ये स्टॉक इस समय का काफी स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। क्या है? काफी स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। और ये स्टॉक ही नहीं, पावर सेक्टर में भी देखेंगे तो जो फोर्थ जून का जो ब्रेकडाउन रहा था, जो फोर्थ जून का ब्रेकडाउन रहा था, उस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट रिटेस्ट करके ऊपर क्लोज दे रहा है। और छोटे पावर सेक्टर के रिलायंस पावर और जेपी पावर जैसे स्टॉक भी आउट परफॉर्म कर रहे हैं। Same as it is J sorry IEX stock में देखें तो प्रीवियस रेजिस्टेंस जहां से ब्रेकडाउन रहा, 50 डेमा का सपोर्ट लिया और अगेन रेजिस्टेंस हुआ है। अब अगर इस स्टॉक के मंथली टाइम फ्रेम को लेते हैं आप तो पहला टारगेट आपको लगभग लगभग 220 का दिखेगा, यहां देखेंगे 220 दिखेगा। दूसरा टारगेट लगभग लगभग 280 दिखेगा और तीसरा 340 दिखेगा। बात की जाए टेक्निकल वीकनेस की तो मिनिमम जब तक 178 के नीचे नहीं गिरता है ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है और स्लो एंड स्टेडी अपने पहले टारगेट के लिए इजीली हिट करते दिख सकता है।